Good morning everybody. Today we will discuss about the problems in combination of resistance. Resistance को जब कॉम्बिनेशन में आता है, जिसे देख करके स्टूडेंट के हाव भाव चेंज हो जाते हैं और उन्हें समझ नहीं आता किस तरीके से सॉल्व करना है, तो हम उसी को प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे जिससे कि उन्हें आराम से रेजिस्टेंस निकलना, निकालना आ जाए। मगर उसके लिए हम पहले आसान प्रॉब्लम लेंगे और फिर टफर यानी कठिन से कठिन प्रॉब्लम लेते चले जाएँगे। यहाँ प्रॉब्लम देखेंगे, जैसे जैसे आप देखेंगे calculate the equivalent resistance of the network across the point A and B as shown in the figure. ये फिगर दे रखा है आपको और इसे सॉल्व करना। ये बड़ा दिखने में कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, मगर अगर आप इस ए पॉइंट को पकड़ के इधर खींच के इधर लगा दें और इधर लगा दें तो आपको ये रेजिस्टेंस इस तरीके से मिलेगा, जैसे कि ए फोर एट फोर एट और बी तक हमें कैलकुलेट करना है। अब हमें समझ नहीं आ रहा कि कैसे रेजिस्टेंस पैरेलल में लगा है सीरीज में, तो उसके लिए मैंने पहले बताया था आपको, अगर इलेक्ट्रॉन यहाँ से चल रहे हैं, यहाँ से जाने के दो रास्ते हैं, एक इधर से और एक इधर से, तो यानी कि ये दोनों पैरेलल में हो गए और एक के बाद एक अगर जा रहे हैं तो वो जो है दरवाजे अगर बने हुए हैं तो रेजिस्टेंस इन सीरीज, जैसे ये दोनों सीरीज में हैं और ये इसके पैरेलल में है। सीरीज का फॉर्मूला मैंने पहले भी बताया था आपको। सीरीज का फॉर्मूला होता है R one plus R two, जैसे यहाँ देखेंगे आप पहले वाला निकालेंगे R one plus R two that will be twelve, और सेकंड का जो यहाँ पे four plus eight again that will twelve, यानी सीरीज का फॉर्मूला लगेगा R plus twelve, R plus eight, यानी आर टू जो है आपका four plus eight that is twelve, तो ये दोनों ट्वेल्व ट्वेल्व हो जाएँगे। और अब इसे आगे सॉल्व करने के लिए हम देखेंगे कि ये दोनों पैरेलल में क्यों, क्योंकि ये रास्ता एक इधर से भी जा सकता है इलेक्ट्रॉन या इधर से भी जा सकता है, तो ये पैरेलल में होंगे। पैरेलल का फॉर्मूला जो लगता है वो लगता है वन अपॉन पी, जैसे यहाँ देखेंगे आप R is equal to R one plus R two that mean one upon twelve, one upon twelve, इसे सॉल्व करेंगे taking LCM that is two upon twelve, one upon six, that is R is equal to six, ये सिक्स तरीके से आ जाएगा। और हम नेक्स्ट प्रॉब्लम देखेंगे, यहाँ पे तीन रेजिस्टेंस दे रखे हैं, they are connected as shown in the figure through the resistors five and the current is one ampere is flowing through it. तो हमें ये कैलकुलेट करना है, यहाँ पर से calculate the potential difference across A B and A C. A B में एक आपको निकालना पोटेंशियल डिफरेंस और आपको जो है ए सी के अक्रॉस निकालना है। आपको क्या गिवन है, गिवन है आपको through the resistance five resistance you are getting one ampere one ampere current जा रहा है। तो हम पहले पोटेंशियल निकालेंगे, इसका फॉर्मूला था V equal to I R one into five five volt यानी यहाँ पे फाइव वोल्ट है। अब इन दोनों का हम रेजिस्टेंस निकालेंगे तो करंट सेम जाएगा इन दोनों का। तो पहले तो हम इन, ये दोनों जाने के लिए देखेंगे, एक रास्ता इधर है और एक रास्ता इधर है। तो ये दोनों किसमें है आपके? पैरेलल में है और इनका हम पहले रेजिस्टेंस इक्वलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे। तो इक्वलेंट रेजिस्टेंस निकालने के लिए हमारा क्या आएगा? दैट will be resistance निकालने के हम देखेंगे, इसमें R P is equal to formula one upon R one plus one upon R two लगाएँगे तो हमारा जो नेट रेजिस्टेंस आएगा ten into fifteen upon ten plus fifteen that is one thirty upon twenty five that is six ohm आ जाएगा। अब जितना करंट इधर से जा रहा है, उतना ही करंट इधर से आ रहा है। Current in series remain constant तो करंट सेम रहता है, इसलिए हम जो है पोटेंशियल डिफरेंस जो निकालेंगे, यानी जो करंट इधर से जा रहा था, वही करंट उधर से जा रहा है यानी कि वन एम्पेयर तो हमको जो पोटेंशियल निकलेगा that will be equal to यहाँ पे जब निकालेंगे तो आ, हमारा जो है सिक्स इंटू लगेगा हम जब निकालेंगे सिक्स इंटू वोल्टेज यानी six into one that is six volt तो यहाँ पे सिक्स वोल्ट है यहाँ फाइव वोल्ट है। टोटल वोल्ट यहाँ पर वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस जो है हमारा कितना हो जाएगा? Five plus V one plus V two क्योंकि वोल्टेज डिफरेंस है तो हमारा जो आएगा that means five plus six that means eleven volts आएगा। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे what is the current through the other two resistor दोनों के रेजिस्टर कितना जा रहा है दैट मीन्स हम अगर निकालना चाहें तो आई टू निकालना I two is six upon ten जो हमने अगर इसके लिख लेंगे क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस हमें पता चल गया था सिक्स वोल्ट इधर से, जब हमने ऊपर कैलकुलेट करा था यहाँ पर तो आप इसमें देखेंगे तो करंट जो हमारा निकाला है that means ten six upon ten जो ओम्स लॉ से I two is equal to V two upon R two that mean six upon ten तो हमारा सिक्स पॉइंट सिक्स एम्पेयर आ जाएगा। और करंट थ्रू रेजिस्टेंस थ्री उसे निकालने के लिए, क्योंकि वन वो वन एम्पेयर करंट इधर से जा रहा था तो इसमें पॉइंट सिक्स आ रहा है तो ऑब्वियसली इसमें से निकाल सकते हैं आप one minus point six that means point four तो आपका ये आ गया। टोटल रेजिस्टेंस हम एसी सर्किट का कितना होगा? ये आप एसी सर्किट में टोटल रेजिस्टेंस इन दोनों का हम ऑलरेडी रेजिस्टेंस निकाल चुके हैं, जो कि आ रहा है हमारा, जो कि रेजिस्टेंस हमारा आ रहा था, ये इन दोनों को जब हमने कैलकुलेट करा तो सिक्स आ रहा था और ये फाइव ओम है तो six plus five ohm that means R one plus R P five plus six that is eleven ohm. हम यहाँ पर इतना ही प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, नहीं तो क्लिप और ज़्यादा लंबी हो जाएगी। और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें, जिससे आसान भाषा में उन्हें समझने वाले फिजिक्स हिंदी और इंग्लिश में मिलते रहें और बेल आइकन भी और लाइक बटन भी उस पर प्रेस करते रहें। Thank you.